हालो दोस्तों नमस्का सब्सक्राइब लाग में आप सभी का स्वागत है तो आज देखे आज हम फूल का रंगोली बना रहे हैं तो यहां पे तीन तरह का फूल है तो वाइट वाला भी है और पीला वाला फूल है तो हमने रात को फूल तोड़के लाए थे बेचू से तो क्य तो आज़त बन गूल करेंगे और तरह से सर्कल वाला बनाएगे आप देखे देg के वाइट वाला से रां रांक के गोल करेंगे तो जिफाली बनाना ज़री रहती है तो यहां पर हम लोग रंगोली बना रहे हैं तो यहां पर देखर वाइट वाले से बना दी है कि इतने अच्छा लग रहा है और यह है रातरानी वाला फूल है तो मामी को मोबल ठीक कर रहे हैं तो इसी तरह से चारों तरह से राउंड करेंगे इसी फूल से तो राउंड कर लेते तो आप लोगों दिखाते हैं तो कैसा लगता है तो यहाँ पर चारों साइड से बना लिए हैं और यह जो कोना कोना थोड़ा थोड़ा पचा था तो इसमें हमने बना लिए हैं क्लेक लेते प्यूआ का यहाँ तो झांक आ Hmm कि तो प्वोल का रंगोली कैसा लगता है करें मैं जरूद बताएगा मंचनुरुन संगता है कनल का लिद्याय में बने रहे गा सफियाइगा आज हमESने लादी दिक्रान क्या क्या होता है घाप कैसे पुजा होता है कश्यां तो अब देख सकते हैं चारू जैड़ से बना रहे हैं काफ़ी अच्छे तो हमने बना चुके हैं और बनाने के बाद यहां पर देखा रहे हैं थो ऑप है यहां पें आप लोको दिख सैंज कांथ घ्ला थोड़ा मिस्टेक क straight को सब्सक्रा करता रहे हैं जोने रंगो अब चलेंगे डूषर तंगो सब्सक्राइब कर दो दिखाएंगे में वीडिएयो में बने रही एगा आप लो तो यहां पर देखिए हमने चारू साइड से दिया लगा दिये हैं तो दिया लगाने के वाद मम्मी यहां पर देखिए बत्ती लगा रही है तो बत्ती देशी के उमें बत्ती भिंगाई है तो यहां पर सारे दिया में बत्ती लगा रही है यहां पर हमने पकोड़ी के तैयार बना रहे है तो अब लोग दिखाएंगे क्या चीज क पकॉडी बना रहे हैं तो यहां पे दीए जला नहीं के तैयारी हो रहा है पुजा होने के लिए तो यहां मेरा पूवी फेल्ली है तो यह पर दिखेंगे देजल ना है चारी साइट जय कुर से तो यहां जल चुका है अब होगा आज से कि यहां पर देख सकते हैं आरती होना चालू हो गया है तो फॉलों सब्सक्राइब मिल के आर्थी कर रहा है तो आर्थी होगा गड़े जी का आर्थी होगा लश्मी जी का होगा हम दोनों लोग मिल के आर्थी कर रहे हैं कि अच्छा लग रहा था तिवाली बाले दिन तब लोग मिल के आमनों पूजा किये आप पूजा यहां पर देख सकते हैं आर्थी हो चुका है कि काफी ज्यादा दिया था देड़ सो दिया था ममी देड़ सो दिया लेली थी बहुत ज्यादा और देड़ सो बत्ती भी बनाए थी यह बीच में दिया है सबसे बड़ा वाला बीच में दिया है कि रात बर जलाया जाता है तो रात पर बीच जो बड़ा दिया है रात भर जलता है तो यहां पर सब लोग जिरी जिरी थोड़ा थोड़ा सब लोग आर्थी करेगा तो सब लोग यहां पर आर्थी कर चुका है यहां पर हमने देखिए पकोड़ी की तैयारी कर रहा है तो यह है सूरन तो देशी सूरन का चोखा खाना जरी रहता है ब्रेड और यह सब चारी पकॉड़ी यह दस चीज का पकॉड़ी बनाये थे तो गोवी है अलू है बैगन है टमाटर है प्याज है अरुई के पत्ता है कर्मी के साग है मुल्ली का है ब्रेड का है पॉर सारे चीज है पकॉड़ी तो बाहर भी दिख ठाए है सब लोग अपना तो आप देख सकते हैं पकॉड़ी खाने को लिए सब लोग को खिला दिये हैं अब हम खाने जा रहे हैं लेके छत के नजरा दिखा रहे आप लोगो एक हमने छत पे आ गया है इसारों तरह फूरे लाइट लगा हुई है काफी अच्छा लग रहा ह तो पटका बहुत तेजी से छोट रहा है बहुत अच्छा लग रहा है आप लोगों को दिखा रहा है कैसे पटका छोड़ा जा रहा है हम लोग यां यौ देखे लेकर बहुत अच्छा लग रहा हैं है आफिको से मैरे पास मेले हार नहीं मेरे घर नहीं आया था बस चोटा पटका आये था कि अब आप अब देख सकते चारी तरह फ्लाइट लगा हुए बहुत अच्छा लग रहा था दिवाली बारे दिन तब देखिए यहां पर मेरी विडियों बने रहे हैं यहां पर बैट के हम पकोड़ी खा रहे हैं और मेरी बिद्यारा में पटक का फोड़ रही है और यहां पर देखिए लेल्टेम जलाजा रहा आकास में दो चलता है लिपक वो है तो बहुत तेजी सूढ़ेगा तो आप लोको दिखाएंगे तो गैस बन जाता है ता बुड़ता है जितक लीज़र का प्लोको दिखा रहे हैं लेकिए कितना काफिया बहुत अच्छा लग बहुत पटका पटक रहा था देखिए उतना उचाहित पर छोड़ दिये हो गया है पास में बहुत काफी लोग छोड़ रहे थे यह वाला दिवाली वाला लेट्टेम वाला बहुत अच्छा लग रहा था चारु तरफ से बेचुक तरफ तरफ तो ज्यादा ही पटका पटक यहां पर यह देखिए चुरीजा को सपपो आर्ची उतार रही है यहां पर हम लग दन गोली मना चुके हैं हम भी देखिए कितना थारग है वैसे गुमारे बत अच्छा लगया का चारी दिया च्छा लगया है इतना दिया बैसे तुब तुब